आज की worksheet नंबर चौंतीस हम लोग डिस्कस करते हैं त्रिकोणमितीय अनुपातों पर 30 डिग्री 45 डिग्री और 60 डिग्री पर आधारित प्रश्न होंगे इसमें। इससे पहले हम रिवाइज करते हैं। साइन 30 होता है हाफ, साइन 45 होता है one by root two, sine साठ होता है रूट तीन बाई टू। तो इसी तरीके से यहाँ पे कॉस सिक्सटी वाला खाना खाली है, तो इसमें हम क्या बताएंगे कि ये कितना होगा, ये होता है तुम्हारा आधा, हाफ। तो आप देख रहे हो कि साइन थर्टी और कॉस सिक्सटी एक जैसी वैल्यू है, दोनों पे आधी वैल्यू है, ठीक है। टेन तीस तुम्हारा एक बटा रूट तीन होता है, टेन पैंतालीस तुम्हारा एक होता है और टेन सिक्सटी तुम्हारा होता है रूट थ्री। ओके, इस प्रश्न को देखते हैं। आइए मान ज्ञात कीजिए। साइन साठ, साइन सिक्सटी की वैल्यू है root three by two, so आपने लिख दिया root three by two. Cos sixty की, कॉस थर्टी, कॉस थर्टी की वैल्यू है रूट थ्री बाई टू, आपने लिख दिया रूट थ्री बाई टू। जब ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई होंगे, root three root three multiply होके थ्री आ जाएगा और टू टू मल्टीप्लाई होके फोर आ जाएगा। फिर है प्लस, प्लस कर दिया। साइन थर्टी की वैल्यू है हाफ और कॉस सिक्सटी की वैल्यू भी है हाफ। हाफ हाफ आधे आधे को दोनों को गुना किया तो आ गया एक बटा चार, तो तीन बटा चार प्लस एक बटा चार। अब इन दोनों को जोड़ोगे चार बटा चार, तो क्योंकि दोनों का हर समान है, ऊपर वाली संख्याएं जुड़ जाएंगी, तो तुम्हारा उत्तर आ गया एक। तो हमें टेबल पता था, हमने सिंपल वैल्यूज़ डाली उसमें और उसको सॉल्व किया, that's all, question हो गया। ठीक है, आइए एक और प्रश्न करते हैं। ऐसा प्रश्न हमने पिछली worksheet में भी किया था। यहाँ पे बी नब्बे दिया है, ये तीस डिग्री दिया है, आपको बी सी और ए सी की लंबाई निकालनी है। तो जब मुझे बी सी की लंबाई निकालनी है, बी सी आधार है एक प्रकार से, तो मैं अगर लंब बटा आधार लेती हूँ, ए बी बटा बी सी, तो टेन निकलता है, टेन तीस, टेन थर्टी की वैल्यू क्या होती है, वन बाई रूट थ्री। तो जब पाँच बटा B C equal to one by root three हम हल करते हैं, ये तुम्हारा लंब था, ये आधार था और ये ऐसे आ गया। तो अब इसको हल करोगे तो बी सी की वैल्यू कितनी आई, पाँच रूट तीन, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया। इसी प्रकार आप साइन लोगे, साइन होता है तुम्हारा पी बाई एच, तो यानी पाँच बटा ए सी की वैल्यू, तो पाँच बटा ए सी की वैल्यू किसके बराबर है, साइन तीस के बराबर। साइन तीस की वैल्यू होती है आधा, तो हाफ इक्वल टू अगर आप पाँच बटा ए सी करोगे तो इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे, ए सी की वैल्यू टेन। याद है ऐसा क्वेश्चन पिछली worksheet में भी हमने किया था। अब एक और प्रश्न लेते हैं, ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है बच्चों। टेन ए प्लस बी आपको रूट तीन दिया है, अब हम इसको बोल सकते हैं टेन ए प्लस बी जो है रूट तीन, इसकी जगह हम लिख देते हैं टेन सिक्सटी, रूट तीन टेन सिक्सटी के बराबर होता है, टेन टेन कैंसिल किया तो ए प्लस बी तुम्हारा आ गया साठ डिग्री। ठीक है, इसी तरह देखो tan A minus B equal to one by root three, one by root three जो होता है इसको आप लिख सकते हो टेन तीस, तो मतलब हम इसको क्या कर रहे हैं, टेन के टर्म्स में लिख रहे हैं। यहाँ पे रूट थ्री को भी टेन के टर्म्स में लिखा, वन बाई रूट थ्री को भी टेन के टर्म्स में लिख दिया। अब टेन टेन कैंसिल हो गया, आपके पास ये आ गया। तो अब ये दो सिंपल इक्वेशंस आ गई हैं, दो चर के समीकरण जो होते हैं, तो इन दो चर के समीकरणों को आपको हल करना आता ही है। दोनों को ऐड कर दो, दोनों को जोड़ोगे तो दो ए इक्वल टू नब्बे और ए इक्वल टू पैंतालीस, ए की वैल्यू आ गई पैंतालीस। और किसी भी समीकरण में आप रखोगे तो हम बी की वैल्यू निकाल सकते हैं पंद्रह। जैसे पहले में रख दोगे तो ये इधर आके साठ माइनस पैंतालीस, बी की वैल्यू निकल आएगी, ए को इधर ले जाओगे जब तो तीस डिग्री। ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है बच्चों, और कितना आसान है, सिर्फ आपको इसको इसके टर्म्स में लिखना है बस, उसके बाद ये आराम से हो जाता है, टैन हट जाता है और रैखिक समीकरण जैसा बन जाता है क्वेश्चन। आगे देखिए, ये क्वेश्चन है आपका, इसमें आपको वैल्यूज़ पुट करनी है और इसका वैल्यूज़ फिर उसके बाद उसको कंप्लीट सॉल्व करना है जहाँ तक कर सकते हो। तो साइन तीस की वैल्यू है आधा, टेन पैंतालीस की वैल्यू होती है एक, कॉस सिक्सटी की वैल्यू होती है two by root three, cosec, ठीक है ना। आपको याद है कॉसेक किसका उल्टा होता है? आपका होता है साइन सिक्सटी का। तो साइन सिक्सटी तुम्हारा होता है रूट तीन बटा दो, उसका उल्टा कर दिया दो बटा रूट तीन। सेक थर्टी किसका उल्टा होता है? कॉस थर्टी का। कॉस थर्टी की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू, उसका उल्टा टू बटा रूट थ्री। आप किसी भी तरीके से याद कर लो, चाहे आप उसको कन्वर्स में रेसिप्रोकल रिलेशनशिप में करो व्युत्क्रम से, या सीधा टेबल एक बार worksheet में जब आपको टाइम मिलता है ना बेटे, पेपर में जो पंद्रह मिनट का टाइम होता है, उसमें हमें सबसे पहले ये टेबल बना लेना चाहिए। टेबल बना दे, कंप्लीट टेबल बना के उसके बाद हम इसको जैसे क्वेश्चन आए टेबल को देख देख के वैल्यू पुट करते रहो, it saves your time. Cos sixty की वैल्यू डाली वन बाई टू और कॉट फोर्टी फाइव की वैल्यू डाली वन, ठीक है। ये सब हमने वैल्यूज़ डाल दी। ज़्यादा एफर्ट हमारा इस चीज़ में रहे कि वैल्यू एक भी गलत ना डले। अब इसका रह गया सॉल्विंग पार्ट। तो सॉल्विंग पार्ट पे देखो कि सॉल्विंग में हमें कहाँ कहाँ तक इसमें जाना पड़ेगा, ठीक है। जिन बच्चों को लगता है हम यहाँ तक हमने वैल्यूज़ डाल दी, जितना सॉल्व होता है वो उतना करें। आधा प्लस एक आप सब बच्चे जोड़ सकते हो, दोनों जुड़ेंगे तीन बटा दो, और यहाँ पर भी आधा प्लस एक जुड़ जाएगा। भिन्नों की जोड़ जैसे होती है, दो ऊपर जाके गुना हो गया, एक जमा दो, ऐसे करते हैं ना हम लोग। ये तुम्हारा क्या हो जाता है, एक जमा दो बटा दो, ऐसे हो जाता है ना क्रॉस मल्टीप्लाई करके। तो तीन बटा दो ये आ गया, इधर तीन बटा दो आ गया। अब इसके बाद आप चाहो तो यहाँ पर छोड़ सकते हो, लेकिन अभी और सॉल्व हो सकता है ये क्वेश्चन। कैसे हो सकता है, अब यहाँ पर भी आप भिन्नों की जोड़ घटा करो तो टू रूट थ्री नीचे आ जाएगा, ये इसके साथ मल्टीप्लाई, ये इसके साथ मल्टीप्लाई, तो ये तुम्हारा तीन रूट तीन, ये आपस में गुना नहीं हो सकती, नौ मत कर देना कि तीन तीन गुना होके नौ हो गया, एक परिमेय संख्या एक अपरिमेय संख्या है। इसी प्रकार नीचे हो गई गुना, ठीक है। अब आपको क्या करना है, आप देख रहे हो कि दोनों के जो हर है ना वो समान हो गए हैं, दोनों के नीचे टू रूट तीन टू रूट तीन, ये कैंसिल कर दो। अब एक आपके पास आ गया रूट तीन ऐसे चार माइनस और नीचे आ गया तीन रूट तीन प्लस चार, ये चीज़ आ गई। अब इसका परिमेयकरण हो जाएगा, तीन रूट तीन माइनस फोर, ये प्लस फोर है, माइनस फोर से ऊपर नीचे गुना कर दिया। आगे बस समझ में, क्लास नाइन्थ में हम करते थे ना परिमेयकरण, ये आपने परिमेयकरण कर दिया इसका।
ठीक है, अब आपने क्या करना है, जब हमने परिमेयकरण किया तो देख रहे हो दोनों एक जैसी वैल्यूज़ हैं, तो ये तुम्हारा ए माइनस बी का वर्ग इस तरीके से हो गया, ए का वर्ग बी का वर्ग माइनस टू ए बी। तो ए का वर्ग यानी क्या हुआ, रूट तीन स्क्वायर का वर्ग, ये ए का वर्ग हुआ। तो ये क्या हुआ, तीन का वर्ग और रूट तीन का वर्ग, तो तीन का वर्ग तो हुआ नौ और रूट तीन का वर्ग हुआ तीन, तो नौ तिया सत्ताईस आ गया, ये आ गया। और चार का वर्ग क्या होता है, सोलह। उसके बाद रहा two A B, two A B का मतलब हुआ टू ए क्या हुआ, तीन रूट तीन, और बी क्या हुआ, चार। अब इसको गुना करोगे तो दो तिया छः, छः चौक चौबीस, चौबीस रूट तीन, और ये माइनस का निशान था क्योंकि ये माइनस वाला है, माइनस टू ए बी होता है ना, तो ये तुम्हारी ऊपर वाली चीज़ आ गई। और नीचे वाली चीज़ में क्या है, ए माइनस बी और ए प्लस बी, वही दो संख्या है, तो वो तुम्हारा किसके बराबर होता है, ए का वर्ग माइनस बी का वर्ग, ठीक है ना। ये A plus B, A minus B, A का वर्ग सत्ताईस, बी का वर्ग सोलह, इन दोनों को माइनस किया ग्यारह, इन दोनों को जोड़ा तैंतालीस, तो ये तुम्हारा क्वेश्चन हुआ। तो इस क्वेश्चन में सबसे पहले हमने वैल्यूज़ पुट करी, ये बहुत केयरफुली काम करना है। उसके बाद हमने भिन्नों की जोड़, भिन्नों को जोड़ घटाव जो होती है उस तरह से काम किया। उसके बाद हमने परिमेयकरण किया, तीन स्टेप्स में जाके क्वेश्चन हुआ है, ठीक है। तो आप अपने समय के हिसाब से बोर्ड के पेपर में काम करना, जितना आपके पास टाइम हो उतना आप उस क्वेश्चन को आगे बढ़ाना, पर वैल्यू ज़रूर पुट करके रख देना, ये ज़रूर ध्यान देना है, ठीक है। परिमेयकरण सीख जाओ तुम लोग, इतना मुश्किल नहीं होता, एक डिफ़िकल्ट मेरे ख्याल से कुछ बच्चों को लगेगा तो परिमेयकरण ही लगेगा। अब ये देखिए, सही विकल्प को चुनिए और पुष्टि कीजिए। आपके पास प्रश्न है टू टेन थर्टी, ये दे रखा है आपको, तो दो टेन तीस, टेन थर्टी की वैल्यू क्या होती है, वन बटा root three, one minus tan square thirty, तो वन बाई रूट थ्री का वर्ग ऐसे करोगे तो वो क्या आ जाएगा, एक बटा तीन। तो तुम्हारा वन माइनस एक बटा तीन, जब इसको हल करोगे तो तीन माइनस एक बटा तीन यानी दो बटा तीन आ गया। तो ये तुम्हारा इसको पूरा हल करके दो बटा तीन हुआ। फिर वो ऊपर जाके तीन बटा दो बटा तीन नीचे है, ऊपर जाके वो क्या बन जाएगा, तीन बटा दो, ये वैल्यू आ गई, ठीक है। और जब इसको हल करोगे तो यहाँ पर आप देख रहे हो ये तुम्हारा रूट तीन से ये ऐसे कट के ऊपर रूट तीन आ गया और दो से दो कट गया, रूट तीन आ गया। अब रूट तीन क्या होता है, टेन सिक्सटी के बराबर होता है, तो हमारा आंसर आ गया टेन सिक्सटी, ठीक है। हमने इसको सॉल्व किया, लेकिन इसका आंसर जो है वो हमें इस तरह ट्रिग्नोमेट्रिक त्रिकोणमितीय रेशियोज में दे रखा था, तो हमने उसकी वैल्यूज़ वहाँ पे देखी कि कौन सी उसकी वैल्यूज़ को सूट करती है। आगे देखिए, स्वयं प्रयास कीजिए। देखो इस प्रकार का प्रश्न अभी हमने worksheet में किया था, साइन ए माइनस बी, आप ऐसे लिखिए साइन ए माइनस बी, साइन हाफ़ के इक्वल है, हाफ़ की जगह मैं लिख सकती हूँ साइन तीस, क्योंकि साइन तीस की वैल्यू आधी होती है, ठीक है। और ये जो है कॉस ए प्लस बी, उसको मैं लिखूँगी cos A plus B equal to आधा वैल्यू कब होती है, जब कॉस सिक्सटी होता है, ये आपने लिख दिया, ये दोनों चीज़ें लिख दी हैं। साइन से साइन कटा, ये तुम्हारा बन जाएगा A minus B equal to तीस डिग्री। कॉस से कॉस कटा, ये तुम्हारा आ जाएगा A plus B equal to साठ डिग्री। अब बस इन दोनों समीकरणों को हल कर दो, फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन को, दोनों को ऐड करोगे तो ए की वैल्यू कितनी आई, पैंतालीस डिग्री, और बी की वैल्यू कितनी आएगी, साठ माइनस पैंतालीस, पंद्रह डिग्री। हो गया ना सॉल्व, पिछली worksheet जैसा ही था। दूसरा क्वेश्चन देखो, कॉस फोर्टी फाइव की वैल्यू है one by root two, sec thirty, cos thirty का उल्टा होता है तो हम इसको लिख सकते हैं two by root three. Cos sec thirty sine thirty का उल्टा होता है तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं। तो ये तुम्हारा बनेगा एक बटा रूट टू, ये तुम्हें जाएगा two plus two root three by root three, ऐसे हो गया। अब हम इसको नीचे ले आते हैं, इसको ऊपर ले जाते हैं, तो ये तुम्हारा बन जाएगा वन बाय रूट टू तो नीचे आ जाएगा, two plus two root three, और ये जो रूट थ्री था ये ऊपर चला गया, ऐसे बन गया। अब इसको हम टू टू दोनों में से कॉमन निकाल सकते हैं, तो नेक्स्ट स्टेप आपका हो जाएगा टू को बाहर निकाल दिया और रूट टू भी था, ये वाली चीज़ टू रूट टू, आप चाहो तो इसको ऐसे लिख लो, टू रूट टू करके लिख लो ऐसे, अंदर रह गया वन प्लस रूट थ्री। अब यहाँ पर आप इसको छोड़ दीजिए या फिर इसका परिमेयकरण होगा। परिमेयकरण में क्या होगा, ये जो दे रखा है इससे उल्टा निशान हम लेंगे, तो हमने उल्टा निशान लिया, रूट टू के हिसाब से रूट टू भी ले लिया ताकि ये भी वर्गमूल का निशान हट जाए, वन माइनस रूट थ्री। अब जब इसको इससे गुना करोगे, रूट तीन और रूट दो दोनों गुनाओं के रूट छः, वन माइनस रूट थ्री आ जाएगा, और ये रूट टू रूट टू गुना होके दो आ जाएगा, और ये दो ये रहा तो दो गुना दो हो गया, और नीचे ये A plus B A minus B, तो एक का वर्ग माइनस ये वाला हो गया, क्योंकि हमारा क्या होता है A square minus B square किसके इक्वल होता है, A minus B A plus B, ये सूत्र हमने इस्तेमाल किया। तो तुम्हारे पास आ गया root six one minus root three, चार बटा एक माइनस तीन, तो तुम्हारे पास आ जाएगा root six one minus root three, ये तुम्हारा हो गया चार गुना माइनस दो, तो तुम्हारा आ गया माइनस आठ। तो हम इसको आगे लिख सकते हैं, ये इस माइनस के निशान को हम एडजस्ट कर सकते हैं, रूट सिक्स बाई एट, और इसको हम लिख देते हैं रूट थ्री माइनस वन, इसको उल्टा लिख देते हैं तो ये माइनस निशान हमारा उसके साथ सेट हो जाएगा। ठीक है, ये तुम्हारा लास्ट फाइनल आंसर हो गया। आप देख रहे हो नीचे से रूट खत्म हो चुका है, तो परिमेयकरण हमने कंप्लीट सॉल्व कर दिया। यहाँ पर देखिए मान ज्ञात कीजिए, टेन पैंतालीस की वैल्यू एक है, तो ये टेन स्क्वायर पैंतालीस को हम ऐसे लिख सकते हैं, टेन पैंतालीस ये जो स्क्वायर है ये बाहर ऊपर आ जाएगा। इसी तरह कॉस तीस को कॉस तीस लिख के ऊपर वर्ग आ गया, साइन साठ लिख के ऊपर वर्ग आ गया। अब इनकी वैल्यूज पुट कर दो, टेन पैंतालीस का वन का वर्ग, कॉस तीस की वैल्यू क्या होती है रूट तीन बाय दो इसका वर्ग और साइन सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है? रूट तीन बटा दो वर्ग। ये हमने वैल्यूज़ लिख रखी है हमने टेबल से देख के। तो ये तुम्हारा हो गया two into one, one square one होता है, ये तुम्हारा हो जाएगा तीन बटा चार, ये हो जाएगा माइनस तीन बटा चार। अब ये दो एक जैसी वैल्यू है, ये माइनस हो जाएंगी, टू इंटू वन टू, ये आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट देखो, जहाँ पर हमें सही विकल्प को चुनना है, इसकी पुष्टि करनी, ये आपको दे रखा है, इसको हल करोगे तो उसकी वैल्यू की two into one by root three, ये one plus one by root three का वर्ग, ये इसको टेन स्क्वायर है ना, तो टेन तीस करके उसका वर्ग हो गया। तो ये तुम्हारा बन जाएगा टू बाई रूट थ्री ऐसे बन गया, और ये बन गया one plus one by three, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप में हो जाएगा two by root three upon ये तुम्हारा three plus one upon three आ गया। फिर ये नेक्स्ट हो जाएगा two by root three upon four by three. अब हम इसको अरेंज करके कैसे लिखेंगे, टू बाई रूट थ्री, अब इसको उल्टा कर देंगे, है ना, डिवाइड है तो ये ऐसे ऊपर चला जाएगा, ये टू से टू कट गया, ये रूट थ्री से रूट थ्री कट गया, तो आंसर आपके पास आ गया रूट तीन बटा दो, है ना। ये रूट तीन इंटू रूट तीन क्या होता है, रूट तीन इंटू रूट तीन तुम्हारा तीन होता है, तो इसलिए हमने यहाँ ये काट दिया। अब ये तीन बटा दो वैल्यू किस पे होती है, इस पे होती है साइन सिक्सटी, तो साइन सिक्सटी आपका आंसर है, ठीक है। इस काम को करो बच्चों, इसकी पिक्स अपनी टीचर्स को भेजो और कमेंट सेक्शन में कमेंट करो। कुछ चीज़ नहीं समझ आई हो तो वीडियो को दोबारा देखो, समझ आ जाएगा। आज की क्लास हम यहीं ओवर करते हैं बच्चों। Okay, bye bye, thank you.